ओम नारायण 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 नारायण। सभी मित्रों को राम राम। दोस्तों, अभी तीन घंटे पहले Prithviraj फिल्म का दूसरा Trailer रिलीज़ किया गया है। वैसे देखा जाए तो टेक्निकली ये तीसरा Trailer है, क्योंकि अभी छः दिन पहले आ, एक वीडियो उन्होंने रिलीज़ किया था एक मिनट और ग्यारह सेकंड का, और उसे उन्होंने नाम दिया था सम्राट Prithviraj हिंदुस्तान का शेर Trailer. उसे Trailer 2 नहीं कहा था। और अभी आज अभी तीन घंटे पहले एक मिनट और उनतालीस सेकंड का उन्होंने एक वीडियो रिलीज़ किया है और इसे नाम दिया है Aakhri Hindu Samrat Prithviraj Trailer 2। तो पता नहीं पिछले वीडियो को Trailer 2 क्यों नहीं कहा और इसे Trailer 3 क्यों नहीं कहा। जो भी हो, अभी ये तीन वीडियोस उन्होंने रिलीज़ किए हैं या तीन Trailer उन्होंने रिलीज़ किए हैं। और देखिए, मैं सच कह रहा हूँ, इन तीनों ही ट्रेलर्स को देखते समय मैंने पर्सनली अंदर से कुछ भी फील नहीं किया। बिल्कुल इमोशनलेस Trailer मैं इन सबको कहूँगा। अंदर कुछ फील ही नहीं हुआ, बस वीडियो चलते जा रहा था और मैं देखते जा रहा था। और बार बार बोलना ठीक भी नहीं लगता, पर अब क्या करें, Akshay Kumar का परफॉर्मेंस या वो इस भूमिका में कहीं से भी दूर दूर तक भी सूट नहीं हो रहे हैं। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि वो बार बार ये Trailer रिलीज़ करके खुद को ही एम्बेरस क्यों कर रहे हैं। एक बार जब पहला Trailer रिलीज़ हुआ, इतनी आलोचना हुई सोशल मीडिया पर कि भाई Akshay Kumar कहीं से भी दूर दूर तक भी वो सूट ही नहीं कर रहे हैं, पर वो बार बार Trailer रिलीज़ करके और ज़्यादा हमें निराश करते जा रहे हैं और ज़्यादा डिसअपॉइंट करते जा रहे हैं। जितना ज़्यादा हम Akshay Kumar को इस भूमिका में देख रहे हैं इन सभी ट्रेलर्स में, वो उतना ही ज़्यादा हमें और ज़्यादा डिसअपॉइंट कर रहे हैं। और Akshay Kumar का परफॉर्मेंस मैंने यहाँ पर देखा, ऐसे लग रहा है जैसे उनकी कोई इच्छा ही नहीं थी इस भूमिका को करने की, या उनके चेहरे पर कोई एक्सप्रेशंस नहीं दिखते हैं, बिल्कुल डल उनका पूरा व्यक्तिमत्व हमें यहाँ पर Trailer में लग रहा है। पता नहीं ऐसा क्यों। और मुझे तो लगता है कि उन्हें ये बार बार इतने ज़्यादा ट्रेलर्स सच में नहीं रिलीज़ करने चाहिए थे। पहला हो गया रिलीज़, ठीक है, उस समय आलोचना हो गई, लोग भूल भी जाते, पर अभी वो बार बार Trailer रिलीज़ करके और ज़्यादा याद दिला रहे हैं। Akshay Kumar को परफॉर्मेंस बार बार सामने दिखा रहे हैं, जो मेरे अनुसार तो गलत मार्केटिंग स्ट्रेटेजी में फिल्म के मेकर्स की कहूँगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात, इन तीनों ही ट्रेलर्स को देखते समय अंदर सच में, मैं अपना व्यक्तिगत मत बता रहा हूँ, आपको जैसा लग रहा हो आप मुझे नीचे कमेंट में बताना, पर मैंने पर्सनली कुछ भी अंदर फील नहीं किया इन तीनों ही ट्रेलर्स को देखते समय। और चलिए ठीक है, अब ये तीनों वीडियोस के बारे में, ट्रेलर्स के बारे में मैंने अपना ओपिनियन बताया। पर इसका जो Hari Har Song है, जब मैंने पहली बार सुना तब मैंने Lyrics पर ध्यान नहीं दिया था, मैं बस ऐसे ही सुनते जा रहा था। आ, पर अभी मैंने यूट्यूब पर एक वीडियो देखा टीएफआई का Prithviraj के उसी सॉन्ग के बारे में। वो वीडियो देखने के बाद में मैंने दोबारा से वो Hari Har Song सुना और उसकी दो लाइनें सच में बहुत बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है। देखिए, मैं आपको आ, सुना पढ़कर बताता हूँ क्या उसके Lyrics है।
आ, ऐसा एक Prithviraj जैसे गोकुल में हो मोहन, ठीक है। इसके बाद है ऐसा एक Prithviraj जैसे कुरुक्षेत्र में अर्जुन, ये भी ठीक है। पर तीसरी लाइन में लिखा है ऐसा एक Prithviraj जैसे लंका में दशानन। भगवान श्री कृष्ण, अर्जुन, उसके बाद अचानक से दशानन, मतलब आप भगवान श्री कृष्ण, अर्जुन, इनके समांतर, इनके समान रावण को बता रहे हैं, रावण जैसे असुर को, और सम्राट पृथ्वीराज चौहान जी की तुलना आप रावण के साथ कर रहे हैं। एक असुर, एक राक्षस, उसके साथ आप तुलना कर रहे हैं। यहाँ पर जैसे अयोध्या में रघुनंदन, हाँ, कुछ भी वो अलग Lyrics लिखे जा सकते थे, पर यहाँ पर आप भगवान श्री कृष्ण, अर्जुन, उसके बाद में अयोध्या में रघुनंदन लिखना छोड़कर आप लंका में दशानन लिख रहे हैं। चलो ठीक है, रावण विद्वान था, पंडित था, शास्त्रों का, वेदों का उसे ज्ञान था, बहुत बड़ा वो शिवभक्त भी था, पर इससे कोई वो अच्छा व्यक्ति नहीं बन जाता। वो असुर है, राक्षस है। हमारी संस्कृति हमें यही सिखाती है, रामायण हमें यही सिखाता है कि आप बाहर से कितने ही बड़े विद्वान पंडित क्यों ना हो, आपके पास कितना ही रटा रटाया हुआ शास्त्रों का, पुस्तकों का ज्ञान कितना ही क्यों ना हो, बाहर से आप भले ही कितना ही कर्मकांड क्यों ना कर रहे हो, इससे आप अच्छे व्यक्ति नहीं बनते हैं। आपका चरित्र कैसा है, आपके मूल्य कैसे हैं, आपका व्यक्तिमत्व कैसा है, आप अपने मूल्यों पर कितने अडिग रहते हैं, इसी से ही कोई व्यक्ति बड़ा या छोटा बनता है। और इसी कारण से हम प्रभु श्री रामचंद्र जी को मर्यादा पुरुषोत्तम कहते हैं। और रावण के बारे में तो मतलब शास्त्रों में अगर हम पढ़े तो उस पर मतलब बलात्कार रावण ने किया था, इसके बारे में भी हमें वर्णन पढ़ने को मिलता है। और एक ऐसे ऐसे असुर से आप तुलना कर रहे हैं सम्राट पृथ्वीराज चौहान जी की, और भगवान श्री कृष्ण, अर्जुन, उनके बाद आप दशानन उसी पंक्ति में आप एक साथ में लिख रहे हैं। और अगली पंक्ति तो मुझे पर्सनली और भी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक लगी। जितना मैं इसका अर्थ समझा हूँ चौथी पंक्ति का, वो मैं आपको कह, कह रहा हूँ, अगर मैं गलत हूँ तो आप मुझे नीचे कमेंट में बताना। चौथी पंक्ति है, ऐसा एक Prithviraj जैसे रावण को राम सतावन, मतलब राम जी ने रावण को सताया था। सतावन शब्दों अर्थ तो वही हुआ ना भाई। सताया वर्ड हम कब यूज करते हैं? जब कोई पापी, कोई अधर्मी व्यक्ति किसी निष्पाप, सात्विक, अच्छे व्यक्ति को परेशान कर रहा हो, पीड़ा दे रहा हो, तब हमें सता तब हम सताया ये वर्ड यूज करते हैं। प्रभु श्री रामचंद्र जी ने रावण को सताया नहीं था, उसे उसके अपराधों का, कुकर्मों का दंड दिया था। सतावन ये शब्द मतलब रावण को राम सतावन। और अब Lyrics वरुण ग्रोवर ने लिखे हैं, वही हम कागज़ नहीं दिखाएंगे वाले वरुण ग्रोवर, जो अपनी काफ़ी लेफ्टिस्ट विचारधारा के लिए जाने जाते हैं। और भाई मैंने तो बीच में एक दो बार उनका Twitter हैंडल पर मैं गया था, वो पढ़कर इतना अंदर मन विचलित हो गया, इतनी पीड़ा हुई वो उनके ट्वीट्स और वो मानसिकता देखकर कि मैं क्या बताऊं। मतलब और ऐसे वरुण ग्रोवर, हम्म, जितना मैंने देखा है उनकी हिंदू विरोधी मानसिकता को ही मैंने ज़्यादातर जितना मैं समझा हूँ वो देखने को मिली है मुझे। और ऐसे व्यक्ति को आप Prithviraj, सम्राट Prithviraj चौहान जी के जीवन पर आधारित फिल्म में आप Lyrics लिखने के लिए ले रहे हैं, ये सच में पीड़ादायक है। ठीक है, सेक्रेड गेम्स जैसी वेब सीरीज़ वगैरह में वरुण ग्रोवर को लिया जाए वो एक अलग बात है, पर अब ये Lyrics देखकर तो मुझे तो ये कम से कम बहुत ज़्यादा डीपली प्रॉब्लमेटिक लगे। और दोस्तों ये सारी बातें देखकर और किसी का तो पता नहीं, पर मुझे सच में बहुत ज़्यादा दुख हुआ है, क्योंकि जब इस फिल्म को अनाउंस किया गया था ना भाई, मेरा अभी भी वो वीडियो आप देखिए ढाई वर्ष पहले का, कितना ज़्यादा मैं उत्सुक था, मतलब बस सीट से उछलना ही मेरा रह गया था, इतना ज़्यादा मैं उत्सुक था उस समय। और उसके बाद जब टीज़र रिलीज़ हुआ, फिर Trailer रिलीज़ हुआ, जो कुछ भी हम देख रहे हैं वो देखकर Trailer की जो क्वालिटी है, जिस प्रकार का Trailer हमें दिख रहा है, विजुअल्स भी कुछ खास उतने नहीं लगे। और अभी ये Lyrics भी मैं पढ़ रहा हूँ तो ये देखकर भी मुझे पर्सनली अंदर से सही बहुत पीड़ा हुई है ये देखकर। पर फिर भी चलिए, फिर भी देखते हैं फिल्म में क्या है, फिल्म कैसी बनाई है, वो तीन तारीख को ही हमें पता चलेगा। पर मैं अंदर से सच में बहुत ज़्यादा दुखी हूँ कि कितना क्या-क्या मैंने सोचा था जब इसको फिल्म को अनाउंस किया गया था, पर अभी आ, बस निराश ही होते जा रहा हूँ मैं जितना और पता चलते जा रहा है मुझे और फिल्म के बारे में। पर ये मेरा व्यक्तिगत मत है, बाकी आपके इस सब पूरे विषय के बारे में, इन तीनों ट्रेलर्स के बारे में, ये जो सॉन्ग है इसमें ये जो दो लाइनें मैंने आपको बताई, इनके बारे में आपके विचार क्या है मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।